Hello and welcome to all, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से एसएसजी कोचिंग के इस ऑफिशियल ऐप पर और उत्तर प्रदेश स्पेशल की क्लास पर। तो यूपी स्पेशल बैच में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज हम लोग क्लास नंबर नाइन करने वाले हैं। तो क्लास नंबर नाइन में मैंने आपको पहले ही बताया था, उत्तर प्रदेश का कंप्लीट इतिहास हम लोग पढ़ चुके हैं, प्राचीन काल, मध्यकाल, आधुनिक काल। फिर उत्तर प्रदेश के भूगोल पर हम लोग ने बात करी, राजनीतिक सीमाओं पर, अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं पर, भौतिक विभाजन पर, दक्षिणी पठारी प्रदेश पर, गंगा यमुना के दोआब के मैदान पर, शिवालिक श्रेणी पर, है ना। तो इन सब पर हम लोग ने बात कर ली। फिर इसके बाद हमने स्टैटिक वाले पार्ट पर चर्चा करी, उत्तर प्रदेश में किस नगर के नाम उपनाम हमने बताए, नए नगर पुराने नगर के नाम क्या थे, जैसे मथुरा का नाम मधुपुरी था, है ना। ब्रह्म वैवर्त का नाम आपका या ब्रह्मवर्त का नाम आपका बिठूर था, ब्रह्म सारणी आपका क्या था, ये सारी बातें हमने आपको बता दी थी। चलिए इसी के बाद आज हम लोग का जो महत्वपूर्ण टॉपिक होगा उत्तर प्रदेश से संबंधित, उसे हम लोग कहते हैं Uttar Pradesh art and culture, ठीक है ना। तो आज जो लोग टॉपिक होगा वो होगा उत्तर प्रदेश की कला एवं संस्कृति, उत्तर प्रदेश कला एवं संस्कृति, ठीक है। ये हम लोगों का आज का टॉपिक होगा आर्ट एंड कल्चर। इस आर्ट एंड कल्चर में हम लोग Chitrakala के बारे में बात करेंगे, Chitrakala के बारे में और प्रमुख चित्रकार जिनका संबंध उत्तर प्रदेश से है और उन चित्रकारियों की उन चित्रकारों की महत्वपूर्ण रचनाएं, उन चित्रकारों की महत्वपूर्ण कृतियां, इस पर बात करेंगे। इसके बाद हम लोग दूसरा पार्ट स्थापत्य कला पर बात करेंगे, स्थापत्य कला पर बात करेंगे, ठीक है। फिर तीसरा पार्ट हम लोग संगीत पर आ जाएंगे और इस संगीत में हम लोग लोकगीत पर बात करेंगे, लोकगीत पर। इसके बाद Loknritya पर बात करेंगे और इसके बाद लोक नाट्य पर बात करेंगे, लोक नाट्य पर बात करेंगे, ठीक है। यहीं पर हम लोगों को महत्वपूर्ण पर्व देखेंगे, है ना, जो प्रमुख त्योहार हैं, मेला देखेंगे, मेला मेला दिलों का आता है ना, तो मेला देखेंगे, उत्सव देखेंगे, उत्सव जैसे आयुर्वेद महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, ठीक है ना। इसके बाद हम लोग संगीत में प्रमुख घराने देखेंगे, प्रमुख घराने और उनके संस्थापक, प्रमुख घराने और उनके संस्थापक, और जो प्रमुख घराने हैं उनसे संबंध किन किन व्यक्तियों का रहा है, महापुरुषों का रहा है, उन पर सभी चीज़ों पर बात करेंगे, ठीक है। तो फटाफट से जुड़ जाइए, सभी लोग मेरे साथ जुड़ चुके होंगे, हाँ जुड़ चुके हैं, ठीक है। धन्यवाद पवन कुमार, आकांक्षा। हाँ ये रिकॉर्डेड क्लास है, ये लाइव नहीं है, ठीक है ना, और ये लाइव नहीं है, रिकॉर्डेड क्लास है। और जिसको इसको लग रहा है वो बहुत तेज़ी से भाग जाए, नहीं तो हम अभी ठीक है ना। यहाँ आदमी मरा जा रहा है और तुम लोग को रिकॉर्डेड और लाइव की पड़ी हुई है। हम्म चलिए स्टार्ट करा जाए क्लास को। तो आज हम लोग को इतनी सारी चीज़ें पढ़नी है, ठीक है ना। चलिए thank you Vipul, Sandeep. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैं अभी आपको पहले थोड़ा सा कहानी सुनाता हूँ, उस कहानी को आपको याद रखना है। जो मैं कहानी आपको सुनाऊंगा उसको आपको याद रखना है। मैंने आपसे कहा था पंद्रह क्लासें उत्तर प्रदेश की लेंगे, फिर बड़ा से बड़ा पेपर उत्तर प्रदेश से संबंधित अगर आप आपका होगा, वो आपके जिले से संबंधित हो, आपके शहर से संबंधित हो, आपका इंटरव्यू लगा हो, प्री लगा हो, मेंस लगा हो, सारे प्रश्न आप कर ले जाएंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन बनेगा, बताइए उत्तर प्रदेश में संस्कृति विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो आपका आंसर आएगा उन्नीस सौ सत्तावन में। फिर मैं बोल रहा हूं और आप याद करते चलिए, उत्तर प्रदेश में संस्कृति विभाग की स्थापना कब की गई थी? आपका आंसर आएगा उन्नीस सौ सत्तावन में। यदि हम लोग उत्तर प्रदेश के प्रमुख सांस्कृतिक क्षेत्र बांटें, यदि हम लोग पूरे उत्तर प्रदेश को संस्कृति के हिसाब से बांट दें तो हमें कितने क्षेत्र प्राप्त होंगे? तो आप कहेंगे सर हमें पहले तो ब्रज का क्षेत्र प्राप्त होगा, अवध का क्षेत्र प्राप्त होगा, बुंदेलखंड पठारी प्रदेश में आ जाएं तो इधर वाला बुंदेलखंड वाला क्षेत्र प्राप्त होगा, इधर खंड आपका रुहेलखंड वाला क्षेत्र प्राप्त होगा या बघेलखंड वाला क्षेत्र प्राप्त होगा, रुहेलखंड ये आपका बरेली वाला क्षेत्र होगा, पूर्वांचल में आपका भोजपुरी वाला क्षेत्र होगा। तो ऐसे करके हम बांट सकते हैं। क्या क्या बताया? ब्रज क्षेत्र लिख लो, मैं बोल दे रहा हूँ, ब्रज क्षेत्र, अवध क्षेत्र, बुंदेलखंड, रुहेलखंड और पूर्वांचल, ठीक है ना। तो हम लोग संस्कृति के आधार पर उत्तर प्रदेश को इतने भागों में बांटेंगे। फिर मैं बोल रहा हूं ब्रज, अवध, बुंदेलखंड, रुहेलखंड और पूर्वांचल, ठीक है ना। तो हमने पांच भागों में बांट दिया। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि बताइए उत्तर प्रदेश में या फिर भारत में ही पूछा जाए या उत्तर भारत में पूछा जाए कि बताइए सर्वाधिक मंदिर और सर्वाधिक मूर्तियां किस काल में बनी थी, तो भारत में सर्वाधिक मंदिर और सर्वाधिक मूर्तियां बनना शुरू हुई थी गुप्त काल में। कहाँ शुरू हुई थी भैया? गुप्त काल में। तो क्वेश्चन बनेगा क्या उत्तर प्रदेश में गुप्तकालीन मंदिरों के साक्ष्य मिलते हैं? तो हमने आपको बता रखा है कि आप देवगढ़ जाएंगे तो देवगढ़ में दशावतार मंदिर है। देवगढ़ का दशावतार जो मंदिर है वो भारत का पहला, है ना, भारत का पहला शिखर युक्त मंदिर है, भारत का पहला शिखर युक्त मंदिर है देवगढ़ झांसी में। फिर आपको मैंने बताया कानपुर में भीतर गांव में जाएंगे, वहां पर आपको गुप्तकालीन ईंटों का मंदिर मिलेगा। संभवतः वहां पे जो मूर्ति थी गर्भगृह वाली वो कहीं चुरा ले गया, तो कहा जाता है लक्ष्मण मंदिर था वो, ठीक है ना। तो गुप्तकालीन ईंटों का मंदिर जो कानपुर भीतर गाँव में है। फिर इसके बाद आप भीतरी भीतरी लेख पढ़ेंगे, अरे हाँ कि ना, स्कंद गुप्त का आप क्या पढ़ेंगे? भीतरी स्तंभ लेख पढ़ेंगे। और भीतरी स्तंभ लेख कहाँ मिलेगा आपको? गाजीपुर में। तो गुप्तकालीन मंदिरों के साक्ष्य आपको तीन जगह मिल जाएंगे, देवगढ़ में मिल जाएगा, भीतर गांव में मिल जाएगा और भीतरी गाजीपुर में मिल जाएगा। क्वेश्चन बनेगा कि मध्यकाल में आ जाइए, प्राचीन से अब मध्यकाल में आ जाइए। मैं इतिहास पूरा पढ़ा चुका हूं, फिर भी मैं रिवीजन करा रहा हूं आपको, सुनते रहिएगा क्योंकि आपको आर्ट एंड कल्चर में ये क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन बनेगा मध्यकाल में, क्वेश्चन बनेगा मध्यकाल में स्थापत्य कला की दो प्रमुख शैलियां कौन कौन सी थी?
मध्यकाल में स्थापत्य कला की दो प्रमुख शैलियां कौन कौन सी थीं? तो आपको एक याद रखना है जौनपुर वाली और एक याद रखना है आगरा वाली, अर्थात सरकी सरकी शैली और मुगल शैली। सरकी शैली कहाँ चल रही थी? जौनपुर में। सरकी शैली कहाँ चल रही थी? जौनपुर में। और मुगल शैली कहाँ चल रही थी? आगरा में। अगर आपसे पूछा जाए सरकी शैली का सबसे अच्छा नमूना कौन सा है स्थापत्य में, तो आप कहेंगे अटाला मस्जिद। क्या बताएंगे आप? अटाला मस्जिद। अटाला मस्जिद हो गई, झजरी मस्जिद हो गई, ये सारी आपकी है ना सरकी वंश के शासकों ने बनाई है। और अटाला मस्जिद कहाँ पर है? जौनपुर में है। अगर आपसे पूछा जाए मुगल काल का सबसे अच्छा नमूना क्या है, तो आपका आंखों आंखा जीता जागता आगरा का ताज महल। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि आधुनिक स्थापत्य कला की प्रमुख शैली कौन सी है, क्वेश्चन पूछा जाएगा आधुनिक स्थापत्य कला की प्रमुख शैली कौन सी है, तब आपका आंसर लखनऊ आएगा। और लखनऊ शैली का अगर आपसे नमूना पूछ ले तो जीता जाता इमामबाड़ा, है ना। तो आप इमामबाड़ा देख सकते हैं, ये हमारे लखनऊ शैली का क्या है, प्रसिद्ध एग्जाम्पल है। क्या यहाँ तक आपको बातें समझ में आई? तो आपको जो मैंने याद कराया है बस वही आपको यहाँ पर लिखना है, फटाफट से आंसर आपको बताने हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में संस्कृति विभाग की स्थापना कब की गई? तो उत्तर प्रदेश संस्कृति विभाग की स्थापना उत्तर प्रदेश संस्कृति विभाग की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में की गई। और हमने आपको बताया था उन्नीस सौ सत्तावन में ही चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार बना था। चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार बना था, जो कहाँ पर है आपका? चंदौली में है। ये सब मैंने आपको याद कराया है। अगली बात समझिए, उत्तर प्रदेश के प्रमुख सांस्कृतिक क्षेत्र की बात की जाए तो मैंने आपको क्या क्या याद करवाया? ब्रज याद करवाया, अवध याद करवाया, है ना। फिर इसके बाद बुंदेलखंड बताया, बुंदेलखंड। फिर मैंने आपको रुहेलखंड वाला पार्ट लिया, रुहेलखंड वाला पार्ट लिया, पश्चिमी क्षेत्र कह सकते हो उसको, है ना, रुहेलखंड वाला पार्ट लिया। फिर मैंने आपका पूर्वांचल वाला पार्ट लिया, जिसको भोजपुरी क्षेत्र के नाम से जान रहे हैं आप लोग, ठीक है ना। तो संस्कृति के हिसाब से हमने इतने क्षेत्र बांट दिए। फिर क्वेश्चन बनता है पहला स्थापत्य कला से। क्वेश्चन बना है कि मध्यकालीन, क्वेश्चन बना है मध्यकाल में स्थापत्य कला की प्रमुख शैलियां कौन कौन सी थी। मध्यकाल में पूछा है स्थापत्य कला की, तो मैंने आपको बताया है, दो बताई हैं आपको। तो आपका पहला होगा सरकी शैली, पहला होगा शर्की शैली और दूसरा होगा मुगल शैली, है ना। तो सरकी शैली कहाँ चल रही थी? तो आपको बताया जौनपुर में इब्राहिम शाह सरकी ने बनवाया था। फिर आगे से पूछा जाए सरकी शैली और मुगल शैली के नमूने बताओ, तो सरकी शैली का आपको बता देना है अटाला मस्जिद, क्या बता देना है? अटाला मस्जिद। और अगर आपसे पूछा जाए कि मुगल शैली का बताओ तो आपको लगा देना है ताज महल, आपसे पूछा जाएगा ऐसा। अगला क्वेश्चन है आधुनिक स्थापत्य कला की शैली कौन सी मानी जाती है? आधुनिक स्थापत्य कला की शैली लखनऊ शैली मानी जाती है। कौन शैली मानी जाती है? लखनऊ शैली। और इसका जीता जाता एग्जाम्पल सबसे बड़ा क्या हो जाएगा? इमामबाड़ा और चाहे रूमी दरवाजा। तो चाहे इमामबाड़ा लिख लीजिए और चाहे रूमी दरवाजा लिख लीजिए, ठीक है ना। तो स्थापत्य कला से मैंने इतने प्रश्न आपको बताए हैं, तो इसको आपको रट्टा मार लेना है, फटाफट से चीजें समझ में आ गई होंगी।
स्थापत्य कला के बाद हम लोग बात करेंगे Chitrakala पर। किसके बारे बात करेंगे बच्चा? Chitrakala पर बात करेंगे। तो क्वेश्चन यहीं से बनेगा, मध्यकाल से ही बनेगा कि मध्यकाल में मध्यकाल की प्रमुख चित्रकला की शैलियां कौन कौन सी हैं, मध्यकाल की प्रमुख चित्रकला की शैलियां कौन कौन सी हैं। तो वही सिंपल सी बात है, आप एक पहला याद रखना है मुगल शैली। मुगल शैली कहाँ चल रही थी? आगरा में। दूसरा याद रखना है मथुरा शैली कहाँ चल रही थी? ब्रज क्षेत्र में। फिर आपको याद करना है बुंदेली शैली कहाँ चल रही है? बुंदेलखंड में। तो याद रखना है, इतनी बात आपको समझ में आई। क्वेश्चन अगर आपसे ये कह दिया जाए कि मुगल काल में चित्रकला की शुरुआत कब से हुई थी, अगर प्रश्न ऐसा पूछ दिया जाए कि मुगल काल में चित्रकला की शुरुआत कब से हुई थी, तो आपका आंसर आएगा हुमायूं के समय से। फिर मैं कह रहा हूं आपसे, क्योंकि बाबर के समय से चित्रकला की शुरुआत नहीं हुई थी। बाबर के समय बिहजाद, बाबर के समय बिहजाद नाम का एक फारसी चित्रकार आया तो था, लेकिन चित्रकला शुरुआत नहीं हुई थी। तो मुगल काल में चित्रकला की शुरुआत आपसे पूछेगा तो हुमायूं बताएंगे, और चित्रकला का स्वर्ण काल पूछेगा तब जहांगीर बताएंगे। उसी प्रकार से स्थापत्य कला का स्वर्ण काल यहाँ पूछेगा तो शाहजहां का काल बताएंगे। हाँ कि ना? क्वेश्चन बनता है, बताइए बनारस में बनारस में जित जिस चित्रकला शैली का विकास हुआ उसको क्या कहा गया? तो काशी में जिस चित्रकला शैली का विकास हुआ उसको हमने कहा कंपनी शैली। क्या कहा हमने? कंपनी शैली। याद कर लो, कंपनी शैली, इसी को हम लोग अपभ्रंश शैली के नाम से भी जानते हैं। लेकिन यहीं पे पूछ दिया जाए आधुनिक चित्रकला शैली का जनक किसको मानते हैं या आधुनिक चित्रकला की शैली किसे कहते हैं, तो आपका आंसर आएगा वॉश टेम्पा। क्या आंसर आएगा? वॉश टेम्पा शैली। अब सोचेंगे सर वॉश टेम्पा, हाँ ये वॉश टेम्पा लखनऊ कह रहे हैं हम, ठीक है ना। तो वॉश टेम्पा शैली या लखनऊ शैली को ही आधुनिक चित्रकला की शैली कहते हैं। अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि बताइए वॉश टेम्पा जो चित्रकला जो चित्रकारी करते हैं वॉश टेम्पा नाम की, उनका नाम क्या है, तो आपका आंसर आएगा असित कुमार हलदार। फिर क्वेश्चन आएगा कि बताइए आधुनिक चित्रकला की शैली के जनक कौन है, तो असित कुमार हलदार। फिर याद रखिए असित कुमार हलदार। तो यहां तक आपको बात समझ में आई? तो यस सर बोलिए फटाफट से। तो हम लोग अगले पार्ट पर पढ़ते हैं चित्रकला का। तो आपको आंसर देने हैं फटाफट से, मैंने आपको पहले बताया है, अब आपको आंसर देना है। लिखा है मध्यकाल की प्रमुख चित्रकला शैली कौन कौन सी हैं, तो इसमें आपको लाल ले लेते हैं और लिखते हैं, है ना। पहला लिखेंगे मुगल शैली, पहली कौन सी है? मुगल शैली। फिर मैंने लिखी आपकी मथुरा शैली, और फिर मैंने लिखी आपकी बुंदेली शैली, ठीक है ना। फिर क्या लिखी हमने आपकी बुंदेली शैली। फिर पूछा जाएगा मुगल काल में चित्रकला की शुरुआत कहाँ से हुई, अगर शुरुआत पूछता है तो आपको लगाना है हुमायूं। लेकिन मुगल काल में अगर आपसे पूछा जाए कि मुगल काल में चित्रकला का स्वर्ण काल किसे कहते हैं, तब आपका आंसर आएगा जहांगीर। ओके, और ये सब बातें हम लोग कर चुके हैं। फिर लिखा है काशी में कौन सी चित्रकला की शैली विकसित हुई थी, तो आपका आंसर मैंने बताया है अपभ्रंश शैली। क्या लगाना है आपको? अपभ्रंश शैली। ये बोली की बात नहीं कर रहा हूं, ये मैं बोली की बात नहीं कर रहा हूं, चित्रकला की बात कर रहा हूं। इसी अपभ्रंश को ही कंपनी शैली भी कहते हैं।
इसी अपभ्रंश शैली को ही कंपनी शैली के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, आधुनिक चित्रकला की प्रमुख शैली किसे माना जाता है? तो वॉश टेम्पा शैली को। किसको मानते हैं? वॉश टेम्पा शैली को। और वॉश टेम्पा शैली कहाँ पर विकसित हुई थी? लखनऊ में विकसित हुई थी, इसलिए इसको लखनऊ शैली के नाम से जानते हैं। और इस लखनऊ वॉश टेम्पा शैली के जनक कौन है? तो आप कहेंगे असित कुमार हलदार हैं। कौन है? असित कुमार हलदार हैं। कौन है? असित कुमार हलदार हैं। क्या मैं समझा पाया? अब आप क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि प्रमुख चित्रकार बताइए और उन चित्रकारों की है ना कृतियां बताइए, क्योंकि उन्होंने जो चित्रकला की है या चित्रों का जो समूह बनाया है है ना, वो किसी न किसी रचना में शामिल किया होगा। अरे हाँ कि ना? तो यहीं से आपसे क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि बताइए, आपको दे देगा प्रमुख चित्र दे देगा और कह देगा बताइए उनका कार्य क्षेत्र क्या था। कभी कभी बहुत बहुत कठिन पेपर आएगा तब की बात कर रहा हूं कि आपसे कह देगा बताइए कार्य क्षेत्र क्या था और ये कृतियां किसकी हैं। तो मैं हटता हूं और आप लोग को वन बाय वन करके बताना है। बताएंगे ना? फटाफट बताइए, फटाफट जल्दी से। ठीक है, तो लिखा है है ना, वो कौन सा चित्रकार था जिनका कार्य क्षेत्र कानपुर था। सुनिएगा, वह कौन सा चित्रकार था जिसका कार्य क्षेत्र क्या था? कानपुर था। वह कौन सा चित्रकार था जिसका कार्य क्षेत्र कानपुर था और उसने कानपुर में यूरोपियों की एक झलक दिखाई है, अपने चित्र में यूरोपियों की एक झलक दिखाई है। तो उनके चित्रों का जो समूह है वो किताब का नाम है यूरोपीय मत की झलक, है ना। कानपुर उनका कार्य क्षेत्र था। नाम है आपका कृष्ण खन्ना, याद रखना है। नाम क्या है? कृष्ण खन्ना, याद रखना है भैया। तो कृष्ण खन्ना एक प्रमुख चित्रकार हैं उत्तर प्रदेश के, जिनका कार्य क्षेत्र कानपुर है और चित्र जो समूह है उनकी कृति कहलाती है यूरोपीय मत की झलक। क्या कहलाती है? यूरोपीय मत की झलक, ठीक है ना। अगला देखते हैं, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट जो लिखे हैं मैंने, है ना। क्वेश्चन बनता है कि बताइए उत्तर प्रदेश में वह कौन सा चित्रकार है जिसको रंगदार के नाम से जाना जाता है। रंगदार समझ रहे हैं, है ना, वो उत्तर प्रदेश का सबसे अच्छा कलरिस्ट है। कलरिस्ट समझ रहे हो ना, सबसे अच्छा रंग भरता है। तो बताइए लिखा होगा कलरिस्ट के रूप में विख्यात, कलरिस्ट के रूप में विख्यात। बताइए हमारे क्षेत्र से हैं, कानपुर क्षेत्र से हैं, ठीक है ना। मैं आपको बताता हूं, जैसे आपने लिखा है ना, ये लिखा है आपने कृष्ण खन्ना, तो वैसे ही ये भी खन्ना साहब है, इनका नाम है विश्वनाथ खन्ना। क्या नाम है? विश्वनाथ खन्ना। तो इनका कार्य क्षेत्र भी आपका कानपुर है बेटा, इनका कार्य क्षेत्र भी आपका क्या है? कानपुर है। और इनका नाम है विश्वनाथ खन्ना, विश्वनाथ खन्ना। क्लियर है? तो उत्तर प्रदेश का सबसे अच्छा रंगदार, चित्रकला में रंगदार किसे कहा जाता है? तो विश्वनाथ खन्ना को। अच्छा, ये आते हैं जिसने कालीन पर चित्रकारी करी है और बहुत सारे आप कारपेट देते, कारपेट कारपेट में जो चित्रकारी है, हाँ वो इन्हीं ने करना शुरू करी, है ना। ट्रे में चित्रकारी, चीनी मिट्टी के बर्तन पर चित्रकारी, है ना, और पुस्तकों का जो खोल होता है उस पर चित्रकारी करना शुरू करी थी, है ना। इन्होंने अपना इन्होंने जो अपना कार्य क्षेत्र था वो खुर्जा बनाया है।
इन्होंने अपना जो कार्य क्षेत्र था खुर्जा बनाया। सिंपल बात, चीनी मिट्टी के बर्तन है तो खुर्जा ही बनाना पड़ेगा। तो कौन है व्यक्ति वो प्रमुख चित्रकार जिसने ट्रे पर चित्रकारी करना शुरू किया, कालीन पर चित्रकारी करना शुरू किया? आपका आंसर आएगा नंद किशोर शर्मा। क्या आंसर आएगा? नंद किशोर, नंद किशोर शर्मा। याद रखना बच्चा, नंद किशोर शर्मा। अगला क्वेश्चन, कांगड़ा शैली यानी पहाड़ी क्षेत्रों पर उत्तर प्रदेश में जब जब उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड अलग नहीं हुआ था, उत्तराखंड कैसे अलग हुआ है? तेरह जिलों को काट कर। तो क्वेश्चन बनता है कि उत्तर प्रदेश में जब उत्तराखंड मौजूद था तो उस समय कांगड़ा शैली और काशी शैली का विकास हुआ था चित्रकला में। तो क्वेश्चन बनता है इसके जनक कौन है? तो आपका आंसर आएगा महेंद्र नाथ सिंह। तो आपका आंसर आएगा महेंद्र नाथ सिंह। तो महेंद्र नाथ सिंह एक प्रमुख चित्रकार हैं उत्तर प्रदेश के, जिन्होंने कांगड़ा शैली और काशी शैली में विविधता लेकर आए थे। क्लियर है? जो सबसे ज्यादा पेपर में आया है वो ये दोनों है। प्यासा ऊंट, ये चित्र आपने देखा होगा, सुहाग बिंदी और सृष्टि, ये प्रमुख कृतियां हैं, रचनाएं हैं। तो ये किसकी हैं? तो ये आपकी हैं बेटा, जल्दी बताओ किसकी है, ये किसकी है? देखो विश्वनाथ खन्ना लिखा है, यहाँ पर लिखना है विश्वनाथ मेहता। क्या लिखना है? विश्वनाथ मेहता। तो याद रखना, प्यासा ऊंट जो चित्रकार है या चित्रकारी है, या सुहाग बिंदी या सृष्टि, ये किसकी प्रमुख रचना है चित्रकारी की? तो विश्वनाथ मेहता की है। किसकी है? विश्वनाथ मेहता। और सत्यम शिवम सुंदरम तो सब लोग जान ही रहे होंगे। इनका कार्य क्षेत्र लखनऊ है और इनका नाम है शिवनंदन नौटियाल। इनका नाम है शिवनंदन नौटियाल, है ना। जुबिन नौटियाल से इनका कोई संबंध नहीं है, ठीक है ना। तो ये बात आपको समझ में आ गई। जल्दी बताइए, जल्दी से। दीपक सैनी, शिवानी सिंह, आंचल, चलिए इतनी बात आपको समझ में आ गई ना, जल्दी बताइए। तो हम लोगों ने क्या पढ़ा? हम लोगों ने उत्तर प्रदेश की संस्कृति स्टार्ट करी और उसमें क्या क्या पढ़ लिया। उत्तर प्रदेश संस्कृति में हम लोगों ने क्या पढ़ा? नंबर एक पर स्थापत्य कला पढ़ा, नंबर दो पर हम लोगों ने चित्रकला पढ़ा। क्लियर है? चलिए अगले पार्ट पर आते हैं। अगला पार्ट क्या है? संगीत कला। अगला पार्ट क्या है? संगीत कला है। तो देखते हैं भाई, संगीत के बारे में चर्चा करना शुरू करते हैं उत्तर प्रदेश में, है ना। आज हम लोग ये पूरा चैप्टर खत्म करके जाएंगे उत्तर प्रदेश में जो आर्ट एंड कल्चर वाला पार्ट है। क्लियर है भाई? चलिए उत्तर प्रदेश में संगीत कला पर आते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो अभी आपको Loknritya पर भी बात करेंगे, कजरी, कजली जो बहुत आता है पेपर में, ठीक है ना। आंचल जी आप अपना काम करो, ठीक है ना, अभी पढ़ाई करो, ठीक है। अगर आपने कोई बैच लिया है तो वो पूरा होकर ही हटेगा, पूरा ही होकर हटेगा, ठीक है ना। हाँ, आप क्या अपने ऊपर ये क्वेश्चन मार्क हम लोग के ऊपर बिल्कुल दिमाग मत लगाओ, पूरा होकर ही हटेगा वो, ठीक है।
ओके सर, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। हाँ, तो मैं क्या कह रहा हूँ, हम लोग को पढ़ना है कि संगीत कला, तो आपको बताना है कि हमारा उत्तर प्रदेश में एकमात्र एकमात्र शास्त्रीय नृत्य है, कौन सा है भैया? उत्तर प्रदेश का एकमात्र शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? तो आप कहेंगे कथक है। सिंपल सी बात है, नॉर्मल सा क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश का एकमात्र शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? कथक है। तो कत, राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ पर होगा? लखनऊ में। राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ पर होगा? क्वेश्चन पूछेगा कि राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ है, तो आपका आंसर आएगा लखनऊ में है। रंजना जी बहुत बहुत धन्यवाद। पहले थोड़ा सा पढ़ा लूँ, पहले थोड़ा सा पढ़ा लूँ फिर आगे बढ़ता हूँ, ठीक है ना। आप लोग ऐसे कमेंट करते रहेंगे। हाँ, तो मैं क्या कह रहा हूँ समझिएगा। मैंने आपसे कहा मैंने आपसे कहा कि उत्तर प्रदेश में सिर्फ एक ही शास्त्रीय नृत्य है, वो कौन सा है? तो आप कहेंगे कथक है। वो कौन सा है? तो आप कहेंगे कथक है। तो क्वेश्चन बनता है कि बताइए उत्तर प्रदेश के वो प्रमुख घराने कौन से हैं, उत्तर प्रदेश के वो प्रमुख घराने कौन से हैं जहां पर कथक सिखाया जाता है? फटाफट बताइए, उत्तर प्रदेश के वह प्रमुख घराने कौन से हैं जहां पर कथक सिखाया जाता है? तो दो प्रमुख घराने हैं, एक लखनऊ घराना है और एक बनारस घराना है। याद रखना है, एक कौन सा घराना है? लखनऊ घराना है और एक आपका बनारस घराना है। ये दो घराने हैं जो कथक के लिए प्रसिद्ध हैं। मैंने दो नाम लिखे हुए हैं, है ना, इन सब का संबंध कथक से है। याद रखिएगा, मैंने कुछ नाम लिखे हुए हैं, ये इन सब का संबंध कथक से है। पेपर में आपके आया है कि लच्छू महाराज, क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि लच्छू महाराज जो हैं, है ना, वो इनका संबंध किससे है? तो आपका आंसर है कथक से। बिंदादीन, कालका महाराज, अच्छन महाराज, बिरजू महाराज, है ना, शैलजा सिंह, परख मदान, सितारा देवी, अलखनंदा, बड़े रामदास, छोटे रामदास, शिवनंदन मिश्रा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हरिशंकर मिश्रा, गोपी कृष्ण चौबे, उदय शंकर तिवारी, महादेव मिश्रा, ये सारे लोग कथक से ही संबंधित हैं। ये सब किससे संबंधित हैं? कथक से। तो ये बताना है ये पहले वाले किससे संबंधित हैं? बहुत बढ़िया, पहले वाले का आंसर सबका आ गया है। पहले वाले जो हैं वो आपके संबंधित है लखनऊ घराने से। पहले वाले संबंधित है आपके किस घराने से? तो आप कहेंगे लखनऊ घराने से संबंधित हैं। यहीं पर एक क्वेश्चन घुमाकर पूछा था कि लच्छू महाराज का वास्तविक नाम क्या है? लच्छू महाराज का वास्तविक नाम क्या है? तो आपका आंसर आएगा बैजनाथ मिश्र। याद रखना है, लच्छू महाराज का वास्तविक नाम एक बार आपसे पूछा गया था, तो अब याद रखना है आपको बैजनाथ मिश्र। कोई समस्या नहीं। तो सिंपल सी बात है, सितारा देवी, अलख अलखनंदा, बड़े रामदास, छोटे रामदास, हरिशंकर चौबे, शिवनंदन मिश्रा, उदय शंकर तिवारी, महादेव मिश्रा, ये सब आपके कौन से घराने के होंगे? बनारस घराने के। ये सब किस घराने के होंगे? बनारस घराना, ठीक है ना, याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए फिर हम लोग अगले पार्ट पर आते हैं। लिखा हुआ है प्रमुख घराने, उत्तर प्रदेश के प्रमुख घराने बताइए और उनके संस्थापक कौन कौन है। उत्तर प्रदेश के प्रमुख घराने बताने हैं, उनके संस्थापक बताने हैं। तो मैंने यहाँ पर आपके संस्थापक लिख दिए हैं, मैंने आपके घराने के संस्थापक लिख दिए हैं। आपको बताना है बस कि बताइए इन्होंने कौन सा घराना बसाया था। बात समझ में आ रही है? जैसे नंबर एक पर लिखा है बंदे अली खां, तो बंदे अली खां ने कौन सा घराना बसाया था? बंदे अली खां ने कौन सा घराना बसाया था? तो बंदे अली खां ने किराना घराना बसाया है। कौन सा घराना भैया? किराना घराना, याद रहेगा। फिर क्वेश्चन है काले खां और चांद खां ने कौन सा घराना बसाया है? तो काले खां और चांद खां ने अतरौली घराना बसाया है। आप लोग आंसर देते रहिएगा, अतरौली घराना। अगर आपको आता है, नहीं आता है तो मैंने बताया ना, ऐसा पढ़ा दूंगा कि आपका paper hundred and one percent निकलेगा ही निकलेगा। क्लियर है। खलीफा मोहम्मद ने किस घराने का संस्था स्थापना की थी? तो ऑप्शन दे देता हूं मैं, शाकंभरी मेला वही लगता है, उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला वही है। तो आप बताइए फटाफट से, तो खलीफा मोहम्मद इन्होंने किस घराने का स्थापना की थी? तो आपका आंसर आएगा सहारनपुर घराना, सहारनपुर घराना। क्या मैं समझा पाया? फिर अगला क्वेश्चन है नेमत खां सदारंग, नेमत खां सदारंग इन्होंने किस घराने की स्थापना की? तो रामपुर घराना, रामपुर घराना। क्लियर हो गया। चलिए अगला है जैनू खां और जोरावर खां, जैनू खां और जोरावर खां। अकबर ने अपनी राजधानी बनाई थी, उसकी स्थापना की थी और गुजरात जीतने के बाद बावन मीटर का बुलंद दरवाजा भी लगवाया था। तो बताइए कौन सा? फतेहपुर सीकरी घराना, फतेहपुर सीकरी घराना, फतेहपुर सीकरी घराना, घराना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लिखा हुआ है नत्थे खां और जोधे खां ने कौन बसाया था? मैं आपको बताता हूं इसका जो आ, क्या कहते हैं हिंट, हिंट ये है कि नत्थे खां और जोधे खां ने उस घराने की स्थापना की थी जिसका नया नाम हरिगढ़ हो गया है, या फिर इसी को कोयल के नाम से भी जाना जाता था। तो हरिगढ़ और कोयल के नाम से किसको जाना जाता था? हमने आपको नए नाम और पुराने नाम बताए हैं सब, ठीक है ना। तो आपका आंसर आएगा अलीगढ़ घराना, तो आपका आंसर आएगा अलीगढ़ घराना। और लास्ट है, लास्ट है, लास्ट वाला पकड़ लोगे, अलखदास मलूकदास, ये आपको पता है आगरा घराना, ये सबसे ज्यादा पेपर में आया है। अलखदास और मलूकदास ने कौन से घराने की स्थापना की थी? तो आपका आंसर आएगा आगरा घराना। क्या मैं समझा पाया यहाँ तक? बताइए, सारी बातें क्लियर हैं? जल्दी बताइए। सर मुझे आर ओ आर के लिए यूपी स्पेशल को पढ़ना था, क्या आपकी मैराथन क्लास से हो जाएगी? हाँ बेटा, जो हमने फ्री में पढ़ाया है यूट्यूब में उससे भी हो जाएगी, और लेकिन अगर ये पढ़ेंगे तो ये सब तो हमने नहीं पढ़ाया है, ठीक है ना, लेकिन इससे तो हंड्रेड परसेंट ही हो जाएगी, फिर उसमें तो कोई रोक ही नहीं सकता, ठीक है ना। चलिए, तो हम लोग ने प्रमुख घराने पढ़ लिए और उनके संस्थापक पढ़ लिए, है ना। अलीगढ़ का पुराना नाम क्या है? हरिगढ़ या कोयल, इसको ताला नगरी कहते हैं। चलिए अब हम लोग आ गया है मेला, क्योंकि मेला दिलों का आता है और एक बार आकर चला जाता है। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो यही आपसे पूछा जाएगा कि बताइए, यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि बताइए सर्वाधिक मेलों का आयोजन कहाँ होता है। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सर्वाधिक मेलों का आयोजन कहाँ होता है? सर्वाधिक मेले कहाँ लगते हैं? तो नंबर एक पर आएगा मथुरा, याद रखना नंबर एक पर आएगा मथुरा, नंबर दो पर आएगा कानपुर, नंबर तीन पर आएगा हमीरपुर, नंबर तीन पर क्या आएगा? हमीरपुर। तो याद रखना है सबसे ज़्यादा मथुरा में लगते हैं। कितने लगते हैं? छियासी। मथुरा में एक वर्ष में कितने मेले लगते हैं? छियासी लगते हैं। कानपुर में अस्सी लगते हैं, हमीरपुर में उन्यासी लगते हैं। कानपुर में अस्सी लगते हैं, हमीरपुर में उन्यासी लगते हैं। एक और लिख देता हूँ, झांसी जगह बच रही है, झांसी में एक वर्ष में अठहत्तर मेले लगते हैं। कितने मेले? अठहत्तर। तो सर्वाधिक मेले कहाँ लगते हैं? तो आपका आंसर आएगा मथुरा में। तो दूसरे सर्वाधिक मेले कहाँ लगते हैं? कानपुर में। तो तीसरे सर्वाधिक मेले कहाँ लगते हैं? हमीरपुर में। तो चौथे सर्वाधिक मेले कहाँ लगते हैं? झांसी में। क्लियर है? यहाँ तक आपको बात समझ में आई? फटाफट बताइए, यहाँ तक बात क्लियर है? Yes sir, yes sir, yes sir. चलिए तो अब हम लोग मेला देखते हैं, क्योंकि मेला दिलों का आता है। आपको फटाफट से बताने चले जाना है। बताइए कालिंजर मेला कहाँ लगेगा? बहुत आसान है, फटाफट से बताते चले जाओ बिना टेंशन के। लिखा है अब कालिंजर मेला कहाँ लगेगा? कालिंजर, कालिंजर कहाँ पड़ता है? बांदा में पड़ता है, इसलिए सिंपल सी बात है, कालिंजर मेला कहाँ लगेगा? बांदा में लगेगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, कार्तिक मेला, रामनवमी मेला या रामायण मेला, ये कहाँ लगता है? तो आप कहेंगे रामनवमी, रामायण और कार्तिक मेला है, तो ये तो हम लोग भैया अयोध्या में लगाएंगे। कहाँ लगाएंगे हम लोग? अयोध्या में लगाएंगे। अगला है कुंभ मेला, सिंपल सी बात है, कुंभ और माघ मेला कहाँ लगेगा? प्रयागराज में। कुंभ मेला और माघ मेला कहाँ लगेगा? प्रयागराज में। प्रयागराज को तीर्थराज कहते हैं, संगम नगरी कहते हैं, तीर्थराज प्रयागराज को कहते हैं, याद रखिएगा। मुक्ति नगरी बनारस को अभी मैंने कल ही पढ़ाया है, अभी मैंने सॉरी आज ही पढ़ाया है आपके यूपी वाले बैच में, है ना, वही जो लेखपाल, यूपी पीएससी आरओ और पुलिस वुलिस वाला ये सब है, है ना, उसमें मैंने आज ही पढ़ाया है, ठीक है ना, तो गलत मत करिएगा। अगला क्वेश्चन है, लिखा है कैलाश मेला, बटेश्वर मेला, नवरात्रि मेला, राम बारात मेला और गणगौर मेला। इन सब का आंसर आपका है आगरा। इन सब का आंसर है आपका आगरा। आप सुनिएगा, ये जो बटेश्वर मेला है ये पशु मेला है, जो बटेश्वर मेला है ये आपका पशु मेला है, अभी बाद में हम लोग बात करेंगे, ठीक है ना। जो बटेश्वर मेला वैसे है वो आपका पशु मेला है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। लिखा है कैला कंस मेला कहाँ लगता है? सिंपल सी बात है, कंस मेला वहीं लगेगा जहाँ पेड़ा नगरी है, और पेड़ा नगरी कौन है? मथुरा है। मथुरा का पुराना नाम क्या है? मधुपुरी। अगला खिचड़ी मेला, गोरखनाथ मेला, देवछठ मेला और तरकुलहा मेला, ठीक है ना, देवछठ मेला और तरकुलहा मेला, ये सारे मेले आपके गोरखपुर के हैं। ये सारे मेले आपके कहाँ पर हैं? गोरखपुर के। और गोरखपुर का पुराना नाम क्या था? रामग्राम। गोरखपुर के गोरखपुर का पुराना नाम क्या था? तो कहेंगे रामग्राम था। अगला क्वेश्चन है, श्रावण झूला मेला कहाँ लगता है? ददरी मेला। ये जो ददरी मेला है ये भी आपका पशु मेला है। ये जो ददरी मेला है ये भी आपका क्या है? पशु मेला है। तो बताइए ददरी मेला कहाँ लगता होगा?
ओके, हाँ बेटा, बटेश्वर मेला भी पशु मेला है, ददरी मेला भी पशु मेला है, ठीक है ना। तो जो ददरी मेला है वो बलिया में लगता है, गलत हो रहा है, ठीक है ना सर। बटेश्वर में आ, हाँ बेटा, हाँ हाँ हाँ, तुम लोग आगरा के हो, ठीक है। हाँ तो श्रावण झूला मेला नहीं बताया तुम लोगों ने, श्रावण झूला मेला, ठीक है। श्रावण झूला मेला आपका मथुरा में भी लगता है श्री कृष्ण के लिए, और राम जी के लिए अयोध्या में लगता है, तो ये दोनों जगह लगता है। ददरी मेला आपका पशु मेला है, ये आपका बलिया में लगता है। ददरी मेला कहाँ लगता है? उत्तर प्रदेश के सबसे पूर्वी जिले बलिया में। फिर नौचंडी मेला आया है, इसमें हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक माना जाता है। नौचंडी मेला हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक माना जाता है। उसी प्रकार से सुलह कुल महोत्सव है, उसी प्रकार से सुलह कुल महोत्सव है, वो आपका आगरा में लगता है, समझ गए ना। तो नौचंडी मेला पिछली बार पेपर में आया था। फिर क्वेश्चन पूछ रहा है, फिर परिक्रमा मेला कहाँ लगता है बताइए। परिक्रमा मेला पता बताइए, परिक्रमा मेला, परिक्रमा मेला आपका नैमिषारण्य में लगता है, फागुन महीने में, फागुन महीने में लगता है नैमिषारण्य में, सीतापुर, ठीक है ना। अगला बल सुंदरी मेला, ये इंपॉर्टेंट है, बताइए बल सुंदरी मेला, बल सुंदरी मेला मैं आपको बताता हूं, बल सुंदरी मेला का नया नाम है अनूप शहर। बल सुंदरी मेला का नया नाम है अनूप शहर। तो अनूप शहर बताइए किसका नाम है, तो आप कहेंगे बुलंद शहर का। किसका नाम है? बुलंद शहर का। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है मकनपुर का मेला, मकनपुर का मेला, रामनगरिया मेला और कंपली मेला। तो कंपली किसका पुराना पुराना नाम था? फर्रुखाबाद का। काम्पिल किसका पुराना नाम था? तो आप कहेंगे फर्रुखाबाद का। लठमार होली कहाँ खेली जाती है? बरसाना में। लठमार होली कहाँ खेली जाती है? बरसाना में, बरसाना में खेली जाती है। नंदगांव में भी खेली जाती है बेटा, नंदगांव में भी खेली जाती है, मथुरा जिले के अंदर ही आएगा। शाकंभरी देवी मेला सहारनपुर में लगता है, शाकंभरी देवी मेला सहारनपुर में लगता है। सोरो मेला कासगंज में लगता है, सोरो मेला कासगंज में लगता है, है ना। नकटैया मेला, देव दीपावली मेला, संकट मोचन समारोह और ध्रुपद मेला, इन सबका एक ही आंसर है बनारस। इन सबका एक ही आंसर है बनारस। सारे मेला देखते चले जाओ फटाफट से। लिखा सैयद सलार मेला तो बहराइच, सैयद सलार मेला तो आपका आंसर है बहराइच। गोविंद साहब मेला और किछौछा शरीफ, ये है आपका अंबेडकर नगर। ये क्या है आपका? अंबेडकर नगर। याद रख लो जल्दी से, याद रख लो जल्दी से कि छौछा शरीफ और गोविंद साहब मेला अंबेडकर नगर। देवा शरीफ मेला है ना तो बाराबंकी, देवा शरीफ मेला बाराबंकी। इसके बाद हरिदास जयंती वृंदावन, हरिदास जयंती वृंदावन, ठीक है ना। अब बताइए ढाई मेला कहाँ लगता है? ढाई मेला शाहजहांपुर में। ढाई मेला कहाँ लगता है? शाहजहांपुर में। अब क्वेश्चन है देवी पाटन मेला कहाँ लगता है? जल्दी बताइए, लास्ट आप बताइए देवी पाटन मेला फटाफट से। देवी पाटन मेला, ऑप्शन दूं, देवी पाटन मेला वहां लगता है जहां पर पार्वती औरंगा, जहां पर पार्वती औरंगा वन्य जीव विहार है। फटाफट बताइए देवी पाटन मेला कहाँ लगता है, हमने आपको वो भी बता दिया है, ठीक है। अब बताइए फटाफट से, जल्दी से, लोग तो बहुत सारे जुड़े हैं। thank you सभी लोगों को। ठीक है, क्रैक वाले आज बच्चे ने आंसर बताया है बलरामपुर, बहुत बढ़िया, बलरामपुर, ठीक है ना। अब जो लोग गोंडा बता रहे हैं, ठीक है ना, मैंने हिंट दिया था कि बताइए आपको पार्वती औरंगा पक्षी विहार कहाँ पर है, तो आपने बताया गोंडा, बिल्कुल सही है। लेकिन देवी पाटन जो मेला है लखीमपुर नहीं बेटा, बलरामपुर लगाना है आपको। क्या लगाना है? बलरामपुर। तो हम लोगों ने यहाँ पर क्या पढ़ा, प्रमुख मेले पढ़े। अब क्या पढ़ने जा रहे हैं? महोत्सव पढ़ने जा रहे हैं। अब क्या पढ़ने जा रहे हैं? महोत्सव। सबसे पहले लिखा रहेगा ताज महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, तो पेठा नगरी में, पेठा नगरी, ताज नगरी, आगरा। क्वेश्चन है बुद्ध महोत्सव। अब सुनिएगा, बुद्ध महोत्सव आपका कई जगह मनाया जाता है, तो बुद्ध महोत्सव आपके सारे याद करने हैं, कुशीनगर, सारनाथ, श्रावस्ती, कौशाम्बी, संकिसा, कपिलवस्तु। फिर मैं बता रहा हूं बौद्ध महोत्सव में आपको सारे बौद्ध नगर याद कर लेने हैं। फिर बता रहा हूं, देख लीजिए, कौशाम्बी, कौशाम्बी, श्रावस्ती, जहां जहां बनता है बौद्ध महोत्सव, श्रावस्ती, ठीक है, संकिसा, संकिसा फर्रुखाबाद में ही है, संकिसा, कपिलवस्तु, कपिल वस्तु, सारनाथ, सारनाथ, ठीक है। तो आपसे पूछा जाएगा कि बुद्ध महोत्सव कहाँ कहाँ मनाया जाता है, तो कुशीनगर, कुशीनगर लिखा है हमने, यहाँ लिख देता हूँ कुशीनगर, कुशीनगर, हाँ। तो आपसे पूछा जाएगा बुद्ध महोत्सव कहाँ कहाँ मनाया जाता है, तो कुशीनगर, कौशाम्बी, श्रावस्ती, संकिसा, कपिलवस्तु और सारनाथ। और सारनाथ का पुराना नाम हमने आपको बता ही दिया है। श्रावस्ती का पुराना नाम बेटा सहेत महेत था, है ना। खिचड़ी महोत्सव बेटा, खिचड़ी, खिचड़ी जो मेला है वो गोरखपुर का है, जो खिचड़ी मेला है वो गोरखपुर का है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, है ना। अगला लिखा है कजरी महोत्सव कहाँ मनाते हैं? कजरी, जल्दी बताओ, कजरी महोत्सव कहाँ मनाते हैं? कजरी महोत्सव, एक कजरी महोत्सव है, एक कल्कि महोत्सव है, जल्दी बताइए। कजरी महोत्सव, कजरी महोत्सव नहीं आ पाएगा आंसर अभी। मिर्जापुर बेटा, जो मैं याद करा रहा हूं याद करते चले जाओ। कजरी महोत्सव मिर्जापुर। शॉपिंग फेस्टिवल नोएडा में, शॉपिंग फेस्टिवल नोएडा। गंगा उत्सव बनारस, इलाहाबाद मत लगाइएगा, गंगा उत्सव Banaras. Ganga water rally, Ganga water rally कहां से कहां से निकलती है, तो आपका आंसर आएगा प्रयागराज से बनारस, प्रयाग से बनारस, गंगा वाटर रैली प्रयागराज से बनारस। आयुर्वेद महोत्सव झांसी में होता है, आयुर्वेद महोत्सव झांसी में होता है। कल्कि महोत्सव कहां होता है? कल्कि, जल्दी से बताइए। कल्कि महोत्सव कहाँ होता है? कल्कि महोत्सव, यमुना महोत्सव है ना, सैफई महोत्सव। सैफई तो सब लोग को पता है, इटावा, सफाई तो सब लोग कर देंगे इटावा। और यमुना महोत्सव भी आदमी तुक्का लगा के मार ही सकता है मथुरा। लेकिन कल्कि महोत्सव बहुत डरेगा, संभल में। कहां पर है? संभल में। कल्कि महोत्सव संभल में मनाया जाता है। और संभल में बाबर ने, संभल में बाबर में जामी मस्जिद बनाई थी। कौन सी मस्जिद बनाई थी? जामी मस्जिद। तो जामी मस्जिद कहां पर है? संभल में। किसने बनवाई थी? बाबर में, बाबर ने। और ये बात हमने आपको पहले ही बता रखी थी, ठीक है। फिर लिखा है होली महोत्सव, सिंपल सी बात है, सबको पता है होली महोत्सव। अरे भैया जहां पर यमुना महोत्सव वहीं होली महोत्सव होगा, है ना। होली आज बिरस में होली रसिया। कजली महोत्सव, देखो कजरी पूछा जाएगा तो मिर्जापुर लगाना है, लेकिन कजली पूछा जाएगा, बताइए कजली, तो वहां पर लगाना है जहां पर पान होता है। पान अनुसंधान केंद्र कहां पर है? तो आप कहेंगे महोबा, हाँ कि ना। चलिए, यानी कजली महोत्सव बुंदेलखंड का है। सुलह कुल, यही भी हिंदू और मुसलमानों का एकता का प्रतीक है, आगरा। कंपिल महोत्सव फर्रुखाबाद, कंपिल महोत्सव फर्रुखाबाद। और लखनऊ महोत्सव तो लखनऊ है, प्रतिवर्ष आयोजित होता है, है ना। क्लियर है भाई? तो हम लोगों ने क्या पढ़ा अभी? हम लोगों ने पढ़ा आर्ट एंड कल्चर। और आर्ट एंड कल्चर में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा? हम लोगों ने आर्ट एंड कल्चर में क्या क्या पढ़ा देख लेते हैं फटाफट से। हम लोगों ने आर्ट एंड कल्चर में पढ़ लिया पहले स्थापत्य कला, स्थापत्य कला के बाद Chitrakala, प्रमुख चित्रकार उनकी कृतियां, कृतियां के बाद हम लोग संगीत कला पढ़ा, संगीत कला में हम लोग घराने पढ़े, है ना। शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? कथक है। फिर कौन सा कौन सा घराना है, उस घराने के संस्थापक कौन कौन से हैं। फिर हम लोगों ने मेले पढ़े और मेले के बाद हम लोगों ने प्रमुख उत्सव पढ़े यानी कि महोत्सव पढ़े, ठीक है ना। चलिए, तो प्रमुख महोत्सव पढ़ने के बाद अब हम लोग के क्वेश्चन है प्रमुख सांस्कृतिक संस्थान। अब क्वेश्चन बनेगा प्रमुख सांस्कृतिक संस्थान, तो स्टार्ट किया जाए। प्रमुख सांस्कृतिक संस्थान बताइए जल्दी से, स्टार्ट किया जाए। हाँ तो लिखा है, बस बोर्ड पे लिखा है, फटाफट बताना है। लिखा है भात खंडे संगीत संस्थान कहाँ पर है, राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ पर है, है ना, भारतेंदु नाट्य अकेडमी कहाँ पर है, राज्य ललित कला अकेडमी कहाँ पर है, लोक कला जनजाति एवं संस्कृति संस्थान कहाँ पर है, कला एवं शिल्प महाविद्यालय कहाँ पर है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पर्यावरण एवं संस्थान कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकेडमी कहाँ पर है, है ना। तो इन सब का आंसर आपको बताना है, एक एक करके बताइए, एक एक करके बताइए। अभिषेक, के पी, शैली, जितने बच्चे जुड़े हैं सब लोग एक एक बताइए। उत्तर प्रदेश के सांस्कृतिक संस्थान हमने लिख दिए हैं। एक बच्चे का आया है लखनऊ, लेकिन ये तो बता नहीं रहा कोई कि कौन सा लखनऊ है, किसका लखनऊ है, हाँ कि ना, बताना पड़ेगा आपको। पेपर में एक तीन क्वेश्चन अलग से पूछे गए कि भात खंडे संगीत संस्थान की स्थापना कब हुई थी, राष्ट्रीय कथक संस्थान की स्थापना कब हुई थी, राज्य ललित कला अकेडमी की स्थापना कब हुई थी। ये दो तीन प्रश्न भी आपको याद करने हैं, जल्दी बताइए।
तो भातखंडे संगीत संस्थान की स्थापना कब हुई थी? भातखंडे ने की थी उन्नीस सौ छब्बीस, याद कर लो उन्नीस सौ छब्बीस, याद कर लो। राज्य ललित कला अकादमी की स्थापना तब हुई थी जब भारत चीन युद्ध चल रहा था उन्नीस सौ बासठ। ऐसे याद करते हैं जैसे मैं याद करा रहा हूं। राष्ट्रीय कथक संस्थान का पूछेगा, कथक संस्थान को आपको बताना है उन्नीस सौ अट्ठासी। क्या बताना है? उन्नीस सौ अट्ठासी। भारतेंदु का नहीं पूछता है, लेकिन आप लिखा हुआ है बीच में तो लिख सकते हो, इंदिरा गांधी ने जब आपातकाल लगाया था उन्नीस सौ पचहत्तर। तो इन सभी का आंसर, इन सभी का आंसर है आपका लखनऊ। तो आपसे पूछा जाए, अगर आपसे पूछा जाए कि भातखंडे संगीत संस्थान, राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ पर है, राज्य ललित कला अकेडमी कहाँ पर है, राहना भारतेंदु नाट्य अकेडमी कहाँ पर है, लोक कला एवं जनजातीय संस्कृति संस्थान कहाँ पर है, कला एवं शिक्षा महाविद्यालय शिल्प महाविद्यालय कहाँ पर है, डॉक्टर अंबेडकर भीमराव अंबेडकर पर्यावरण संस्थान कहाँ पर है और उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकेडमी कहाँ पर है, तो इन सब का आंसर आ जाएगा लखनऊ। चलिए अगला क्वेश्चन, निराला आर्ट गैलरी और उत्तर प्रदेश का राजकीय अभिलेखागार ये कहां पर है? तो आपका आंसर आएगा प्रयागराज। कहां पर है दोनों? तो आपका आंसर आएगा प्रयागराज। अगला, भारतीय कला परिषद, भारत कला भवन और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र, ये क्षेत्रीय इकाई है केंद्र की। तो भारतीय कला परिषद, भारत कला भवन और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र, इनका आंसर है बनारस। बनारस यानी कि वाराणसी। क्लियर है? भारतीय कला परिषद की स्थापना उन्नीस सौ बीस में हो गई थी बेटा। भारतीय कला परिषद की स्थापना उन्नीस सौ बीस में हुई थी। कोई भी पुराना पेपर कभी आया हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं, है ना। चलिए ठीक, तो आप समझ नहीं सकते हैं कि आपको पढ़ाने के लिए मैं पहले दो तीन घंटे ही लिखता हूं ताकि आपका समय बच सके, है ना। तो जैसे मैंने आपको इतनी देर में चालीस मिनट में इतनी सारी चीजें बताई हैं, अभी मैं खुद लिखता खुद बोलता खुद लिखता खुद बोलता, आप समझ जाइए कि एक घंटा बीत जाता और एक चैप्टर भी कंप्लीट नहीं हो पाता। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं प्रमुख संग्रहालय। अब हम लोग किस पर बात करते हैं? प्रमुख संग्रहालयों पर बात करते हैं। तो क्वेश्चन ये बनता है कि सबसे पुराना राजकीय संग्रहालय कौन सा है, ठीक है ना। क्वेश्चन बनेगा सबसे पुराना राजकीय संग्रहालय कौन कौन सा है। तो सबसे पहले तो यही पता होना चाहिए कि राजकीय संग्रहालय कितने हैं। सबसे पहले तो यही पता होना चाहिए राजकीय संग्रहालय कितने हैं। तो आपका आंसर आएगा पहला है लखनऊ। समझिएगा, सबसे पुराना राजकीय संग्रहालय लखनऊ है। सबसे पुराना राजकीय संग्रहालय लखनऊ है। इसकी स्थापना अठारह सौ तिरसठ में हुई थी। दूसरा है मथुरा और तीसरा है झांसी। क्लियर है? ऐसे याद कर लो। उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना राजकीय संग्रहालय आपका लखनऊ है, अठारह सौ तिरसठ में इसकी स्थापना हुई थी। दूसरा राजकीय संग्रहालय मथुरा है, अठारह सौ चौहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। फिर इसका आंसर आएगा राजकीय संग्रहालय झांसी, इसकी स्थापना उन्नीस सौ अठहत्तर में हुई थी। उन्नीस सौ अठहत्तर, अठारह सौ तिरसठ, अठारह सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर है।
चलिए, राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय कहां पर है? जहां से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति शुरू हुई होगी वहीं से आपका क्या होगा, राजकीय स्वतंत्रता संग्राम, है ना, क्या होगा, संग्रहालय होगा। तो बताइए, आंसर बता दिया हमने आपको, गुड, मेरठ, ठीक है। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित जितने भी हथियार हैं वो सभी आपके मेरठ के इस स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय में रखे गए हैं। अगला क्वेश्चन है भीमराव अंबेडकर संग्रहालय। क्वेश्चन पूछा जाएगा भीमराव अंबेडकर संग्रहालय कहां पर है? समझिए, भीमराव अंबेडकर, जल्दी बताइए, भीमराव अंबेडकर संग्रहालय ये कहां पर है? ये पुस्तकालय भी है, भीमराव अंबेडकर संग्रहालय ये पुस्तकालय भी है। आगे आंसर, भीमराव अंबेडकर से संबंधित सारी वस्तुएं आपको यहां पर मिल जाएंगी। भीमराव अंबेडकर से संबंधित सारी वस्तुएं यहां पर आपको मिल जाएंगी, उनके नाम पर ही संग्रहालय बना हुआ है। आपका आंसर आएगा रामपुर। याद रखना है, भीमराव अंबेडकर के नाम पर जो संग्रहालय बना है वो रामपुर में है। भीमराव अंबेडकर से संबंधित सारे चीजें यहाँ पर मिल जाएंगी। बौद्ध संग्रहालय की बात की जाए तो राजकीय बौद्ध संग्रहालयों की संख्या तीन है। राजकीय बौद्ध संग्रहालयों की संख्या कितनी है बच्चा? तीन है। पहला है गोरखपुर में, पहला कहां पर है? गोरखपुर में। दूसरा है कुशीनगर में और तीसरा है कपिलवस्तु में। कपिलवस्तु में वही पिपरहावा, ठीक है ना। चलिए, तो पहला है गोरखपुर में, दूसरा है कुशीनगर में और तीसरा है पिपरहवा में। सिद्धार्थनगर, पिपरहवा, सिद्धार्थनगर। भारत का सबसे प्राचीन स्तूप कौन सा है? भारत का सबसे प्राचीन स्तूप कौन सा है? तो हम कहेंगे पिपरहवा है। अगला, राजकीय जैन संग्रहालय की बात की जाए तो सिर्फ एक जैन संग्रहालय है, कहां पर है? वो भी मथुरा में। कहां पर है? मथुरा में। लोक कला संग्रहालय कहां पर है? लखनऊ में। लोक कला संग्रहालय कहां पर है? लखनऊ में। राजकीय पुरातत्व संग्रहालय कहां पर है? तो पुरातत्व संग्रहालय बेटा दो हैं, ठीक है, ओके। तो राजकीय पुरातत्व संग्रहालय जो है आपके वो दो हैं, एक कन्नौज में है और एक आपका फर्रुखाबाद में है। एक कहां पर है? कन्नौज में है। जो कन्नौज वाला है वहां से आपको गुर्जर प्रतिहार वंश की, मौखरी वंश की, है ना, वर्धन साम्राज्य की, हर्षवर्धन की, ये सारी चीजें मिल जाएंगी। और जो दूसरा काम्पिल फर्रुखाबाद में बनाया गया है वहां से आपको बौद्ध धर्म की चीजें मिलेंगी, लेकिन बौद्ध संग्रहालय नहीं है वो, ठीक है ना। तो राजकीय पुरातत्व पूछा जाएगा तो दो लगाना है, एक आपका लगाना है कन्नौज, दो हैं ये, एक कन्नौज में है और एक आपका फर्रुखाबाद में है। एक आपका कन्नौज में है और एक आपका फर्रुखाबाद में है। एक बार फिर से इसको याद करने की कोशिश करते हैं, एक बार फिर से इसको याद करने की कोशिश करते हैं। लिखा रहेगा भात खंडे संगीत संस्थान, भात खंडे तुम लोग क्या बातें कर रहे हो फर्जी में। चलो आगे बढ़ते हैं। तो मैंने आपसे कहा कि भारत खंडीय संगीत संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ छब्बीस में हुई, राष्ट्रीय कथक संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में, भारतेंदु नाट्य अकेडमी उन्नीस सौ पचहत्तर में बनी, राज्य ललित कला अकेडमी उन्नीस सौ बासठ में। लोक कला जनजातीय संग्रहालय संस्थान की बात की जाए, कला एवं शिल्प महाविद्यालय, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पर्यावरण संस्थान और उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकेडमी, इन सब का मुख्यालय क्या है? लखनऊ है। अगला क्वेश्चन, निराला आर्ट गैलरी और उत्तर प्रदेश राजकीय अभिलेखागार कहाँ पर है? प्रयागराज में है। भारतीय कला परिषद, भारतीय कला भारत कला भवन और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र, इसका आंसर क्या लगाना है? बनारस। अगला क्वेश्चन, राजकीय संग्रहालय आपके तीन हैं। राजकीय संग्रहालय कितने हैं आपके? तीन हैं। लखनऊ सबसे पुराना है, फिर मथुरा, फिर झांसी। राजकीय स्वतंत्रता संग्राम का संग्रहालय कहाँ पर बनाया गया है? मेरठ में। भीमराव अंबेडकर संग्रहालय कहाँ पर? रामपुर में। भीमराव अंबेडकर से संबंधित सारी चीजें यहाँ रखी गई हैं। राजकीय बौद्ध संग्रहालय कहाँ पर है? तो तीन है, गोरखपुर में, कुशीनगर में, कपिलवस्तु है ना, पिपराहवा, कई पिपराहवा, कपिलवस्तु, सिद्धार्थनगर। राजकीय जैन संग्रहालय की संख्या सिर्फ एक है जो कि मथुरा है। लोक कला संग्रहालय आपका लखनऊ है। राजकीय पुरातत्व संग्रहालय की संख्या दो है, एक कन्नौज और एक फर्रुखाबाद है। चलिए अब बात करते हैं प्रमुख लोकगीत की। आप किसकी बात करते हैं? प्रमुख लोकगीत की बात करते हैं। तो मैंने आपको बताया है सांस्कृतिक क्षेत्र में हम लोग क्या करते हैं, पांच भागों में बांटते हैं। तो उसी पांच भागों में ही हम लोग को पढ़ना है। यहाँ पर आपका आंसर ब्रज क्षेत्र होगा, या अवध क्षेत्र होगा, या बुंदेलखंड होगा, या पूर्वांचल होगा, या पश्चिमी क्षेत्र होगा। पश्चिमी क्षेत्र में आपका वही आगरा मथुरा वाला पार्ट आ जाएगा, रुहेलखंड वाला पार्ट आ जाएगा, ये होगा। तो ठीक है, फिर स्टार्ट करते हैं। लोकगीत पर बात करेंगे, फिर Loknritya पर बात करेंगे, और फिर लोकगीत या Loknritya से संबंधित जो प्रश्न बनते हैं, लोकगीत या Loknritya से संबंधित जो प्रश्न बनते हैं उन पर बात करेंगे कि मोर लेके कब नाचते हैं, यादव समाज कब नाचता है, अहीर समाज वही कब नाचता है, इन सबसे प्रश्न बनते हैं। तो लोकगीत, Loknritya, लोकगीत, Loknritya, लोकनाट्य, ठीक है ना, ये क्वेश्चन बचा है। तो इस पर हम सोच रहे हैं इस पर चर्चा हम लोग कल की जाए, क्योंकि आज तो काफ़ी समय हो गया, ठीक है ना। तो इस पर चर्चा हम लोग कल की जाएगी और ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी, ठीक है। जो जो मैंने आपको पढ़ाया है उसकी पीडीएफ भी आपको एसएसजी कोचिंग के ऐप में मिलती रहेगी, ठीक है ना। अब से जो भी जीएस स्पेशल का बैच लाऊंगा, उस जीएस स्पेशल के बैच में है ना फीस थोड़ी सी ज़्यादा हो सकती है और उसमें यूपी वाला भी पार्ट आपको शामिल मिलेगा, नहीं तो फिर फीस नहीं बढ़ाएंगे, आप लोग परेशान हो जाते हैं फीस बढ़ने से, है ना। चलिए, बहुत जल्द ही नया बैच जीएस वाला बैच आने वाला है, तो कोई भी दिक्कत होगी आप हमको बताइएगा। हाँ, इसकी पीडीएफ मिल जाएगी एसएसजी कोचिंग के ऐप में ही, चाहे वो लेखपाल वाला बैच हो, चाहे यूपी पुलिस वाला बैच हो, चाहे आपका यूपी संबंधित कोई भी बैच हो, U P P S C R O R वाला बैच हो, तो उन सब में भी आपको ये पीडीएफ मिलेगी। लेकिन आपको याद करना है पूरा यूपी धमाकेदार, है ना।
लोग बच्चे सोच रहे हैं लेखपाल में ग्राम विकास ग्राम विकास, ज़्यादा चकबंदी लेखपाल वाले सिलेबस में मत पढ़ो। चकबंदी लेखपाल वाले सिलेबस में पढ़ोगे, राजस्व लेखपाल का तुम्हारा अभी आया है पेपर, राजस्व लेखपाल में उत्तर प्रदेश ही आपको सबसे ज़्यादा पढ़ना है, उत्तर प्रदेश, इसके बाद आपका लैंड मेजरमेंट, इसके बाद योजनाएं और यूपी स्पेशल, और इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है। चकबंदी लेखपाल का ज़्यादा पढ़ोगे तो दुनिया जो पढ़ा रही है उल्लू बनते घूमोगे, ठीक है ना। पेपर पहले देख लो, इसके बाद हमें बताना। और अभी तक हमने कुछ गलत नहीं बताया है, जो जो बताते हैं एग्जैक्टली आता है, ठीक है ना। देखिए मैंने आपको यूपीएसआई की मूल विधि में भी सिर्फ बीस घंटे की मूल विधि पढ़ाई थी और उसी बीस घंटे की मूल विधि में पूरा पूरा पेपर यूपीएसआई का आया है। लोगों ने अस्सी अस्सी घंटे पढ़ाकर सिर्फ बेवकूफ़ बनाया है। आपको पता है आप पूरी आईपीसी सीआरपीसी पूरी याद कर लोगे क्या? नहीं ना, उतना पढ़ के जाओ जितना पेपर में एग्जैक्टली पूछा जाए, उससे थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ के जाओ, इतना ज़्यादा ना पढ़ के जाओ कि जो आता है वही भूल जाओ, ठीक है ना। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। अब हम लोग उत्तर प्रदेश का लोकगीत, Loknritya, लोकनाट्य, ठीक है ना, और इसके बाद उत्तर प्रदेश की भाषा, बोलियां, है ना, इन सब पर हम लोग चर्चा करेंगे। हालांकि मैंने आपको बताया है, हालांकि मैंने तो आपको सारी चीज़ें बताई हैं। जैसे अभी अभी मैं उत्तर प्रदेश स्पेशल पढ़ाकर बैठा था तो उसी के आगे ही पढ़ाना शुरू किया था हमने, जैसे जैसे ये सब पढ़ा दिया है। जैसे आज शाम को हमने ये पढ़ाया था कि फिरोजाबाद का पुराना नाम क्या था, चंद्रवार या चंद्रनगर, कुशीनगर का पुराना नाम कुशीनारा था, सारनाथ का पुराना नाम सिंहपुर मृगदाव ऋषिपत्तन था, फर्रुखाबाद का पुराना नाम काम्पिल था, कपिल वस्तु का पेपरहावा था, अहिछत्र रामनगर रामनगर का पुराना नाम था, इन नए नाम पुराने नाम हम लोगों ने देखे थे। फिर कौन सी नगरी किसको कहलाती है, है ना, उपनगर देखे थे। फिर इसके बाद हिंदी साहित्य सम्मेलन, ये सारी बातें करी थी, शिक्षण संस्थान, ये सारी बातें हम लोग कर चुके हैं। कृषि वाले संबंधित कृषि संस्थान की सारी बातें कर चुके हैं, कृषि पशुपालन की बातें हम लोग पूरी कर चुके हैं, ठीक है ना। तो ये सारी बातें कर चुके हैं यूपी में, तो आपको यूपी पूरा याद हो गया आएगा, परेशान नहीं होना। पंद्रह से सोलह घंटे पढ़ाऊंगा यूपी, आपके दिमाग में रटा होगा, ठीक है ना। चलिए, thank you very much. स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए। फिर मिलेंगे कल। शेड्यूल देख लिया करिए, एसएसजी कोचिंग के ऐप में ही शेड्यूल रहता है, शेड्यूल देख लिया करिए और अपने टाइम पर आ जाया करिए। Thank you very much. और आपका परेशान नहीं होना है, आपका कोर्स तब तक नहीं हट सकता जब तक वो पूरा नहीं हो जाता, और समय से पहले पूरा करना मेरी आदत है, ठीक है ना। पेपर से पहले मैं पूरा करूंगा, दस से बीस दिन पहले या पच्चीस दिन पहले, और पच्चीस दिन जम के आपको रिवीजन करना है। Tension not.